दोस्तों अगर मैं आप लोगों से कहू कि इंडियन क्रिकेट के फर्स क्लास करियर में अगर किसी बॉलर ने अब तक सबसे ज़्यादा विकेट लिये हो लेकिन आप लोग फिर भी उनको अपने आने वाले टूर्णामेंट डुलिप ट्रॉफी में टीम में सलेक्ट नहीं कर रहे हो तो यह तो बहुत ही ज्यादा गलत बात है ठीक ऐसा ही जलत सकसेना के साथ हो रहा है जिनकों की अपकमिंग टूर्णामेंट डुलिप ट्रॉफी के लिए साउथ जोन की टीम में सलेक्ट नहीं किया गया इसी बात से नारा जोकर जलत सकसेना ने एक ट्वीट किया है और उसमें ये लिखा है कि रंजी ट्रॉफी क्रिकेट हिस्ट्री में सबसे ज़्यादा विकेट लाने वाले बॉलर को अगर डिलिप ट्रॉफी के लिए टीम में सलेक्ट ना किया जाए ऐसा हिस्ट्री में पहली बार हुआ है और ये इंडियन क्रिकेट का सलेक्शन पैनल ऐसे क्यूं काम करता है मुझे तो आज तक नहीं पता चला क्या आप लोग को पता है कमेंड जरूर करना